इसे विकल्पिक नूबिल पुरिस्कार भी कहा जाता है सोला वर्ष की ग्रेटा को जलवायो परिवर्तन के खत्रों की और दुनिया का ध्याना कशित करने के लिए ये सम्मान दिया गया है स्वीडन की इस लड़की के अलावा तीन अन्नी को भी उनके काम की सरहना के तौर पर इस सम्मान प्रदान किया गया है इन में खुतुकारा यानो मामी एसोसियेशन की दावी कोपनावा भी शामिल है ये एसोसियेशन ब्राजील में अमिजन के जंगलों और बहार रहने वाले आदिवासियों के संरक्षन के काम में लगी है इसके अलावा मौरको की एक्टिविस्ट अमिनातु हैदर को पश्चिमी सहारा में उनकी द्रड अहिंसक कदमों के लिए और चीनी वकील गूओ जियान मेई को चीन में महलादिकारों पर काम के लिए सम्मानित किया गया है जलवायों परिवर्तन से निपटने के कदम उठाने की राजनीतिक मांग को प्रेड़ना और बढ़ावा देने का काम किया है नोबल शांदी पुरसकार के लिए भी नामांकित की गई है 16 साल की थुनबर्ग इस धारणा को चरितार्थ करती है कि हर किसी में बदलाव लाने की शक्ति होती है उनकी मिसाल में हर तरह से लोग राजनीतिक कदमों की मांग करने के लिए प्रेड़ेत और सशक्त बने हुए हैं थुनबर्ग ने अपना अंदोलन 20 अगस 2018 को तब शुरू किया जब वो स्व पूरे विश्व में लोग प्रभावित हो गये ग्रेटा से प्रेडित होकर डेड़ सो से अधिक देशों के करीब 40 लाख से अधिक लोगों ने पिछले शुक्रवार वैश्विक जलवायू हर्ताल में हिस्सा लिया और नेताओं से जलवायू आपदा से ने पटने के लिए करवाय की मांगी वाशक राइट लाइवलिहूट अवाड दिया जाने के शर्वादों ने सवस्थी में की गए थी और इसके सलस्थापक एक स्विडिश जर्मन समाच से वी याकोफ फॉन वेकस्कूल थे जिनका मकसद उनको समान देना था जिनने नोबल पुरिस्कार स्व अवर अपडेट्स